हेलो इब्रीवन तपा हड़लाए रुपेश टूटर से केज़ मी माँ स्वागत छ आज फेरी मैले कांटी लीभर बीम कई बेस्ट माँ उटा नमेरिकल लियर आको छू एस ते खाले नमेरिकल आमले पोईला उटा गरी सक्या छू एदि मेरो वीडियो तपा हडलाए रामर ला इफ आमास अफ पंद्रा केजी इस ट्रोप अट फ्री एंड अफ बीम अफ हाइट 250 YM, फिजिए मैंक्सिमम बेंगे स्टैस डेवले और मैंक्सिमम टीकल अफ वेलाए लास्टिक बार हजार नूटन फर YM स्कौर छाब यह लेंथ बीम यह लीज गल्डू 3.5 मीटर वेट वानसी हमले मास ले लाई 9.8 ले मल्टिप्लाई गरता वेट आयो ती न्यूटन आयो रही को हालू 12,000 न्यूटन पर अम्यम स्क्वाइर देगो छा जस्त लाई महिले यो ती न्यूटन पर राखनू पर नेऊंछ या मीटर में राखनू सपई लाई या में में राखनू सपई लाई महिले यहां मीटर मा छा भनसी न्यूटन पर मीटर स्क्वाइर मा लगनू पर शमलाई के सली ये 12,000 चहा इंटु न्यूटन पर अम्यम स्क्वाइर मा लगनू लागी 10 to the power 6 ले मल्टिप्लाइ गरनू पर नेऊंछ रो यो multiply किना गरने भने पछी यह अधनुस्ट यह हैम लाए unit Newton पर यह मियम स्क्वाइर माँ छो है हैम लाए Newton पर meter square माँ चाहियो Newton भयो रो यह मियम लाए हैम लाए meter माँ लगनु पर भनसी है हमी लो थाउजेंट लो डिवाइड गरठूं या 10 to the power minus 3 लो multiply गरठू dimension a 10 to the power xagog an impressed 10 to the power x Auto सिक्वाएर माँ यहाम लाए यहां आम लाए फिगर यहां पोहला आजाते ही फिगर छा एड़ी सकन भाया यहां यो जुन क्रॉस सेक्षन छा बीम को 0.200 mm थेवां सी मीटर अम लगदा 0.2 मीटर थेवां सी 0.3 मीटर मोमेंट आफिनर सी यहां रेक्ट्यांगल को बीडी क्यू बाइट टू भायो रडी को 0.3 को स्क्वाइर बाइट टू राखनूस यहत्ती हो चा मीटर को पावर बाइट फोर तो पावले यहां योडे युनिट मा राखनू पन्ने पहिला आप मेले भने काई थिये स्टाटिक डिफ्लेक्शन को फर्मुला डबली यल की वै थ्री ए आई उन्छा इन्द केस आफ केंटीलीड भर बीम ओनली योई ना निकालना पनी सकीन छा तरा निकालना रो गरे भने एक पेज हमेला बरी लाग्छार एक्जामा हमेले टा स्टाटिक डिफ्लेक्शन या मैक्सिमाम डिफ्लेक्शन निकालनू परे भने हमेले स्टाटिक डिफ्लेक्शन लाए इंपक्ट फैक्टर ले मल्टिप्लाई गरनू परने हुन छा रो स्टाटिक डिफ्लेक्शन डबली यल की वै थ्री आई बहयो डबलु को वैलू 147.15 व 3.5 m माँ छा, 3 e को वालु मोडलस of Rigidity को स्टिचिति को वालु यही छा, रो Moment of Energy i को पहला को कैल्पुलेट करें को वालु यहा राकनुश, यहत्ति आउ छा, रो Impact Factories कल दू आम लाए थाचा फर्मला 1 plus root under 1 plus 2 H by Static Deflection, 1 प्लास 1 प्लास रूट अंडर वहांच यह शानी 2 इन्टू यह को भालना हमले कती हाइट बाटा खस आको चों 225 mm थियो वहांच 0.25 मेटर मा भायो रे स्टाटिक डिफ्लेक्शन यही हमले कैल्कुलेट गरे को यहां राख्यों वहांच impact factor 36.845 आयो maximum deflection चाहिए वहांच यही इन्स्टेन्स टेनेस डिफ्लेक्शन हुँगे maximum deflection चाहिए वहांच यहमले static deflection लाए impact factor ले multiply गरनू परनी हुँँछ रा हमरो static deflection यहां आको चा रा impact factor यहां निकाले रा multiply गरनू भाणे यहती आओ छा रा maximum bending moment in case of cantilever beam मा w into yl होंच रा w को हैलू यहती छ यहल को हैल 3.5 meter च यहती निकालनुभा रा हमले पहिला इबेंडे equation या flexural equation पर रा आको चुम यहां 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 बाई i is equal to sigma by excuse me एक छीन यहां बाई i is equal to sigma by y is equal to e by r हमले पर रा को चुम यह द्वीटा लाए मिले लिए अब सिग्मा हमले चाहिए भनसी y ले cross multiply गरे sigma static is equal to y by i into y भायो रा यहां निकालेको y maximum bending moment होत्ती हो भायो i moment of inertia निकालेको भायो रा y भने सी हमलाई neutral axis देखीगो distance लिनू पर्ने उन्चा हमलाई यहां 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 ना सक्नी हुन्चा था पाई अगले यहां हम्रों cross section हो देप्त हम्रों जमाद 0.3 चाहँए neutral axis water distance 0.3 by 2 आद्धी मेल आद्धी उन्चा हम्रों 0.3 by 2 हुन्चा 0.3 by 2 चाह रा static bending stress साम्रों यत्ती आयो रा हमले impact factor पहले calculate गरी सका चुम हमले यहां impact factor ले हमले static bending stress ले हमले impact factor ले अधी multiply गर्यों भने सी maximum bending stress या instantaneous bending stress साम्रों आउछ अईना यसरी तपायोर ले cantilever beam को case मा cantilever beam में अधी आया भने सी यसरी तपायोर ले गर्णा सक्न हुन्चा यह पनी पोखराई इन्वर्चिटी मा सोदे काई क्वेशन थियो क्वेशन थियो